बहुत ही आसान तरीका साग बनाने का बताने बाला हूं तो चलिए रेस्प पर शुरू करते हैं सबसे पहले सर्सों प्रों लिए अच्छी तरह से दो लिए अब कौन सिस्क्छों लेन यह मोटे डंटल भी सर्सों का आपने यूज करना है अगरा आपको लगता है इसके जो ड वह द्रेट के लिए अलग कर देना है इस तरह से पत्ते के अंदर डंटल यह तो बिल्कुल सॉफ्ट है तो इनको अलग से रख देते हैं और जैसे आपको पहले के उतारे्बॉ मैंने साफ कर लिए और इसके साथ में आपको एक उच्छी पालर की चीओगी उसको आप अच्छी तरह दो लेना है एक उच्छी हम यहापे सोय साग का यूज़ करेंगे बहुत देचा फ्लेवर आए कैसे और एक से दो गुच्छी आप इसमें बातु डाल सकते हैं और से दंट हैना बहुत ही जल्D की जल्दी बाग भंग बी जाते और इनके देशे भी निवहनगत हैं और जो सरसों सोब्स के पत्तेमेस यह अलग से रखनें ते उनको भी आपने इसी तरह से काट लेना और एक बद अच्छी तरह से अपने साग को ना पहले दो लेना है तक इसमें मिट्टी रेद बगेरा ना रहे ठीक है तो यह देखे इसके साथ में जो पालक था उसको भी आपने अच्छे से दो के काट लेना है पालक थोड़ा मोटा भी काटेंगे ना तो भी जल्दी बग ज कर सकते हैं क्योंकि साग को जब हम घोटते हैं तो पालक की अच्छी तरह से प्योरी बन जाते है और इसके साथ में अगर आपको लगता है इसके डंटल हार्ड है तो आप इसके पत्ते चांट लीचे जाए उनको काट लीचे अभी फ्रेश बथुआ चला है लें तो यह दो वराता है साग में अगर आपको मार्केट में मिलता है तो थोड़ा सा सोय साग भी जरूर डाले आप साग में और के देखिए इसको मैं थोड़ा मोटा मोटा ही काट रहा हूँ क्योंकि बहुत ही चल्दी पक जाता है तो सारी सबजियों की मैंने कटिंग कर लिए सबसे पहले पहले अच्छी तरह से दो भी लिया था अब साग को करेंगे तो बॉल कैसे करना है वैसे तो पंजाब में दो से ढाई गंटे तक हंडी में डाल के साग को पका जाता है बड़ घर में इतना टाइम नहीं होता है तो हम इसको कुकर में करेंगे तो कि देखिए यहां पर सबस तो इसके साथ मैं पानी याईड करेंगे तो एक चाहता है तो आदरक लसरो के बीमिर्चा को आपने ना हे या फिर आपको कूट साग को मैंने लोग फ्ले में पका लिया था और साग पहले तो भरव कुकर था अब देखिए पकने के बाद ना इसकी कौंटिटी कम होती चली आती है तो अच्छे से चना दाल के साथ इसको मिक्स कर लेते हैं और इसके साथ में अदरग लसन हरी मिर्च का यूज आपने थोड जातर जो साग बना जाता है मक्की के अट है बेसन का यूज चना दाले ना इसके साथ भी बहुत ही जवर्दस साग बनता है अब त्राई कर सकते हैं और यह देखिए उपर से कुपर को कबर कर दिया है एक बिस लाने के बद आपने इसको 25-30 मिन तक बिल्कुल लोग फ्ले म आने अपने यह देखिए थोड़ी सी मेहनत करेंगे साग अच्छी तरब से मिक्स को जाता है और जब आप साग को घोटेंगे गयस की फ्ले मापने चालू रखनी है और एक्त्म लोग फ्ले में पकाने अपने साग को तो घे देखिए अब देख सकते हैं यहाँ पर लगवा अब तढ़का लगाने लिए एक अधरग का टूकडा ली है, साथ में लसून का विसारा, हरी मिर्ची, लाल मिर्ची और दो प्याज का यूजकी है, ब्याज अधरग लसून मिर्ची को मैं ने देखिये बरी काट दिया, अब इसके बद ही है अब मैंने स्टेञ्लेस चेल की ख़ाइट करना है तो आप यई समें तोड़ के लाद में श्रीर चीट आपने साथ में थोड़ी से में हीज एड़ करनी है तो medium flame में धनिया में थोड़ा सा color आने देना है जैसे धनिया थोड़ा सा पकना चुन हो जाएगा इसके पूद आपने इसमें अद्रक लसुन हरी में चायड कर देनी है और गैस की flame आपने medium to high रखनी है और medium to high flame में आप अद्रक लसुन को अच्छी तरह से पका लिशे तो किये देखिए लसुन में color आ चुका है इसके बुद आपने इसमें साग एड़ कर देना है जो साग हमने गोड के रखा दा रहा हम लोग करते हैं रात को साग बना के त्यार कर है और सुबह इसमें तड़का लगाते हैं जितना इसको रेष्ट मिलता है उतना ही इसमें अच्छा टेश आ जाता है और आपने 5-7 मिन तर साग की ना बुनाई कर लेनी है अच्छे से इसको भूल लेना है ताकि जो इसमें हमने दाल बगरा डाली है वो अच्छा टेश दे अब इसके उपर ना एक तड़का लगाएंगे आपने पहल लेना है थोड़ा से उसमें देशी की डाल लिए गी को आपने अच्छी तरह से गर्म कर लेना है चार से पांच आपने हरी मिर्च लेनी है बीच से काटकें को मिर्चों को भी डा देना घी में हल्का सा घी के साथ ने चोग फ्राइका लिश्ट